आम आदमी पार्टी प्रवक्ता Uma Sisodia ने BJP पर निशाना साधा है। दरअसल उन्होंने इस दौरान ये कहा कि BJP को देवस्थानम बोर्ड को लेकर सरकार से माफी मांग लेनी चाहिए। BJP की जन विरोधी सरकार ने आखिरकार देवस्थानम पर अपना फैसला वापस ले ही लिया। BJP ने हजारों साल पुरानी परंपराओं पर कुठाराघात और तीर्थ पुरोहितों के हक पर डाका डालने का काम किया था। हालांकि BJP को जब अपनी हार दिखाई देने लगी तो उन्होंने अपना फैसला वापस ले लिया।
आखिरकार BJP की उत्तराखंड सरकार देवस्थानम बोर्ड के रूप में जो उन्होंने आपराधिक एक फैसला किया था उसको बदलने पर मजबूर हुई है। लेकिन आम आदमी पार्टी डिमांड करती है कि BJP सरकार इस इस पूरे मुद्दे पर जनता से, हमारे पंडा पुरोहित समाज से, हमारे हक हकूकधारियों से माफ़ी मांगे, क्योंकि हजारों साल से जो एक सनातन परंपरा है, हमारे देवस्थानम जो हमारे देवताओं के स्थान हैं, जो हमारे मंदिर हैं, वहाँ पर जो एक पूजा परंपरा, एक जो पद्धति चली आ रही थी, BJP सरकार ने उस पर कुठाराघात करने का जो अमानुषिक कृत्य किया था उसके लिए आपको माफ़ी मांगनी चाहिए।